नमस्कार मैं सुचील पाल और आप देख रहे हैं राजिस्थान में तेजी से बढ़ता एंट्टी टीवी इंडिया सोचल मीडिया पर कुछ लोग तेजी से हज सबसीडी को लेकर अववाएं फिला रहे हैं के लिए कोई सबसीडी क्यों नहीं देती और एंट्टी बी इंडिया ने ऐसी वाइरल पोस्ट के बाद सबसीडी के मामलों की परताल की है जिसके मताबिक आपको बता दें कि केंज सरकार ने हज यात्रियों को 2018 से यात्रा सबसीडी देना बंद कर दिये सरकार ने ये निर्ने सुप्रिम कोट के 2012 के फैसले के मद्दे नजर किया था जिसमें हज सबसीडी 2022 तक दिर दिरे खतम करने का निर्देश दिया गया था इसके साथ ही आज हम आपको राज्य सरकारों द्वारा संचारे तीर्थ यात्राओं को प्रिदार की जानी वाली सबसीडी की जानकारी दे रहें क्योंकि हिंदुस्तान में तमाम राज्जे सरकारे अजमेर से लेकर यरुशलम तक की तीर्थ यात्रा के लिए सबसीड़ी दे रही है पेलाश मांसरोवर की यात्रा के लिए तो जबतर सरकारें भारी मात्रा में सबसीड़ी देती है कई राज्ये विबिंदार्मिक इस्तिलों की तीरतियात्रा को सबसीडी देती है जिनमें से कई राज्ये वरिष्ट नागरिकों को मुफ्त यात्रा और अन्य सुविधायें भी प्रदान करती है और इसी में सबसे पहले बात करते हैं राजिस्थान सरकार की राजिस्थान में साल 2013 में कॉंग्रेस सरकार ने वरिष्ट नागरिक तीरतियात्रियों के लिए सबी खर्चों वाली रेलवे यात्रा शुरू की लेकिन भाजपा सरकार ने इस योजना के नाम में बदलाव किया और इसको हवाई सेवा से भी जोड़ दिया गया इस योजना को देव इस्थान विबाद की वरिष्ट नागरिक तीरतियात्रा योजना के नाम से जाना जाता है चालू वर्ष की योजना में सरकार ने शिर्दालियों को जगनात पूरी, रामेश्वरम, वैष्णों देवी, तिरूपती, दुआरीकापूरी, अम्रिस सर, सहीत 13 इस्थानों की यात्रा करवाई थी जिसमें साल 13-14 में 41,390 तीरतियात्रियों को, 14-15 में 6,914 और 15-16 में 8,710 और 18-19 में 7,164 लोगों को लबामवित किया गया था ये सबी आखड़े और स्योजना की जानकारी आप देविस्थान विबाग राइस्थान सरकार की वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं अब दिल्ली सरकार क्या सुविदा देती हैं वो भी जान लीजिए दिल्ली सरकार हर साल 60 साल से अधिक आई हो के नागरिकों को मुफ्त तीरतियात्रा करा रही है सरकार तीरतियात्रियों को वातानू कुलीद बसो और ट्रेन से ये यात्रा करवा रही है जिसमें तीन दिन और दो रात की यात्रा में सरकार होटल में रहने बस और बोजन का खर्च उठाने के साथ ही नागरिक का दो लाग रुपे का बीमा भी देती है इस योजना के तहट शुरुआती तोर पर पांच तीर्थ इसलो का चैन किया गया था जिसमें मतूरा, विन्नावन, हरिदुआर, रिचिकेश, निलकंट, पुशकर, अजमेर, अमरिसर, वागा और वैशनो देवी शामिल है और अब चलिए मद्देपर्देश सरकार की और 2012 में वद्देपर्देश सरकार ने भी मुख्यमंति तीर्थ दर्शन योजना नाम से सुवीदा शुरू की थी ये अपनी तरह की की पहली ऐसी योजना थी जिसमें रामेशोरम की यात्रा के लिए प्रिदेश के उन वरिष्ट नागरिकों को शामिल किया गया जो आएकर का बुक्तान नहीं करते हैं सरकार ने शुरू में 17 तीरतिस्थानों की लिस्ट बनाई जिसमें मुसलमानों के लिए अजमेर शरिप, बोद्दों के लिए गया, सिकों के लिए अमृत सर और जैनों के लिए शेवन बेलगोला और समेज शिकर इसायों के लिए वेलागंडी, चच, नागपटीनम, तमिलाडू में जो श्तित है को शामिल किया और हिंदों के कई तीर तिस्टलो मस्लन वैश्णुदेवी, अमनाथ, तिरूपती, काशी, बदरीनाथ, किदारनाथ, द्वारकापुरी, जगनाथ, हरिद्वार, शिड्डी और रामेश्वरम की तीर तियात्रों का विकल दिया गया 60 साल से अधिक के लोग और 65 साल से अधिक के विर्द साहयकों के साथ ये यात्राएं सिरी में करते हैं उनका रुकना, आना जाना और खाना सरकार की तरफ से होता है वहीं भाजपा सरकार ने विदेश इस्थित, तीर्थ यात्रा के लिए भी सुविधायें प्रदान की थी जिसमें सरकार 30,000 रुपे या 50 फिज़ी खर्ज खुद वहन करती थी इन तीर्थ इसलों में ननकाना साहिप, हिंगलाज माता, मंदिर जो पाकिस्तान में है, मांसरोवर चीन में जो इस्तिते अंकोरवार कमबोडिया में जो इस्तिते, सीता मंदिर श्री लंका में जो है इस्तिते उन्हें शामिल किया गया गुजरात सरकार ने 2001 से मांसरोवर यातरा करवा रही है, मुख्यमंत्री विजे रुपानी ने गुजरात के 97 स्तापना दिवस के अफसर पर तो 73 तर्षन योचना और सिंदू दर्षन यातरा भी शुरू की सरकार मांसरोवर यातरा पर जाने वाले तीरत यातरियों को 23,000 रुपे साहता देती है अब तक कई नागरी के सिंदू यातरा के लिए सरकार 1500 रुपे यातरियों को देती है वहीं उत्राकंड सरकार ने साल 2014 में वरिष नागरीकों के लिए मेरे बुजुर्ग मेरे तीर्थ नाम से योजना शुरू गी थी इस योजना के तहट शिर्डालियों को गंगोत्री, बद्रिनाथ और रिठा मीटा साहिब जैसे दर्मिस्पलो की यातरा करवाई जाती है साल 2017 में बाजपा सरकार ने स्योजना का नाम बदल कर पंडित दिन दयाल उपाद्य मात्र पित्र कर दिया साती गंगोत्री और बद्रिनाथ के अलावा राज्ये के पोड़ी जनपत स्थित ताड़केश्वर महादेव मंदिर कुमाउं के जागेश्वर दाम, उदम सिंग नगर के नानक माता, हरिदवार के पिरान कलिये दर्गा आदी की यातरा को भी इसमें शामिल किया गया था इसके साथ ही बात अगर हर्याना की की जाए तो यहां के मुक्यमंत्री मनोलाल खटर ने 6 मार्च 2017 को वरिष्ट नागरिकों के लिए तीर्थ दर्शन नामक योजना की गुष्णा की इस योजना के तहट DPL वाले वरिष्ट नागरिकों को नीशुल की यातरा करवाई जा रही है लेकिन जो वरिष्ट नागरिक DPL वर्ग में नहीं आते हैं उनको 70% राची, विबाग और 30% लाबारती भुकतान करेगा इस योजना में भारती रेलवे केटरिंग और टूरिजम कॉर्पोरेशन द्वारा प्रितेकवर्ष अधिक्तम 200 वरिष्ट नागरिकों को विशेश स्टलो पर ले जाये जाता है जिसमें 50 बुज़ग तीरत यात्रियों को सरकार लगदाक में सिंदू दर्शन के लिए 10,000 रुपे जबकि 50 बुज़ग नागरिकों के मानसरुवर की यात्रा के लिए 50,000 रुपे देती है सरकार ने सिंदू यात्रा के लिए 5 लाग रुपे और मांसरोवर यात्रा के लिए 25 लाग रुपे दिये हैं इसी तरह चतिसगर, उत्तपरतेश, कन्नाटक, असम, उडिसा की सरकार भी योजनाओं के माद्यम से हिंदू यात्राओं उपर पैसा खर्च कर रही है बहीं तमिलाडू में तो इसाईओं और हिंदूओं दोनों को सबसीड़ी मिलती है इसाईओं को यरुशलम और हिंदू को मांसरोवर के लिए 40 अजार और नेपाल के मुफ्टीना जाने के लिए 10,000 रुपे दनरशी दी जाती है जबकि 500 इसाईयों को यरुशलम जाने के लिए 20-20,000 रुपे सबसीडी दी जाती है लेकिन इन सब के बीच कुछ ऐसे राज्ये भी हैं जहां ये सुविदाएं नहीं दी जाती हैं जिसमें पच्चिम बंगाल, बिहार, माराश्ट, आनपरदेश, तलंगाना और केरल की सरकारे शामिल हैं जो तीरती आख्रियों को कोई सबसीडी नहीं देती है